Let us start the next part of this story, the Rattrap. और अभी तक हम यहाँ तक पढ़ चुके हैं कि वो फैक्ट्री में पहुँच गया है, जंगल में परेशान हो ही रहा था, आपको मालूम है, और कोई उसको दिखाई नहीं दे रहा था कुछ भी, हिसाब किताब कहाँ जाए क्या करे। पर बाई चांस उसको आवाज़ सुनाई दी कुछ, जैसे किसी लोहे की फैक्ट्री में कोई काम हो रहा है आसपास, तो वो गया वहाँ पर और वहाँ जाकर के उसने परमिशन लेकर के वो जो मेन जो वहाँ का जो ब्लैक स्मिथ था, लोहार, उसकी परमिशन लेकर के वहाँ जो भट्टी थी जिसमें कच्चा लोहा पिघल रहा था, वहाँ पर वो लेट गया, सो गया। सर्दी के दिन थे, उसको गर्मी भी मिल रही थी अच्छा खासा। और बाई चांस कुछ ऐसा हुआ कि उसी रात जो उस फैक्ट्री का मालिक था वो भी अपनी फैक्ट्री का इंस्पेक्शन करने के लिए आ गया। आता रहता था वो, उसके बारे में आपने कल पढ़ा। और वो आ गया और उसने आकर के जब उसको देखा तो हालाँकि जो लोहार जो था उसने तो उससे रैट ट्रैप सेलर से कुछ भी नहीं पूछा था, बस केवल उसको बोल इशारा कर दिया था कि भाई ठीक है, परमिशन है, सो जा। लेकिन मालिक जो था वो तो मालिक था। उसने आकर के जब उसको देखा तो उसको लगा कि ये तो कोई पुराना परिचित है, तो उसके हिसाब से उसने बातचीत की। और इधर ही इस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति ने भी उसको लगा कि यार जानता था ये तो कि भाई ये आदमी को कुछ गलतफहमी हो रही है इसको, ये जो मालिक है, लेकिन वो भी उसको डिस्क्लोज नहीं करना चाहता था, उसको बताना नहीं चाहता था, क्योंकि उसको लगता था कि शायद हो सकता है कि उससे मुझे कुछ पैसे मिल जाए। और उसके बाद उस जो फैक्ट्री का जो मालिक था, चूँकि वो उसको एक गलतफहमी हो रही थी कि भाई ये उसका कोई जाना पहचाना व्यक्ति है पहले, पहले का, तो उसने उसको जब उसकी हालत देखी तो उसको लगा कि भाई ऐसे कैसे हाल बना रखा है। तो उस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति ने कहा कि भाई सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया मेरे साथ, तो बस क्या करें। तो उस फैक्ट्री मालिक ने जो आयरन मास्टर था उसने उसको चूहेदानी बेचने वाले को कहा कि भाई तुम अब घर चलो मेरे। Well now of course you will come home with me. ये मैंने फर्स्ट लाइन जो इस पेज की है एटी की, उसमें बिल्कुल लास्ट में जो सेकंड सेंटेंस है, well now of course you will come home with me, खैर अब जो भी है तुम मेरे साथ मेरे घर चलोगे। To go along up to the manor house and be received by the owner like an old regimental comrade. That however did not please the Trump tramp. अब उसकी इस बात से जब उस आयरन मास्टर ने जब उसको प्रस्ताव रखा कि तुम मेरे घर चल रहे हो, अभी चलना है तुम्हें, आपको भी कोई आपका पुराना साथी कभी मिल जाए कहीं ऐसी बुरी हालत में तो आप भी कहोगे चले यार घर चलते हैं।
होता है ऐसा, एक दिल का रिश्ता भी होता है। तो लेकिन ये जो चूहेदानी बेचने वाला था, इसको उसका ये विचार अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वो जाना नहीं चाहता था उसके साथ। उसको लगता था कि मैं फंस जाऊँगा। To go along up to the manor house and be received by the owner like an old regimental comrade, कि एक पुराने एक साथी की तरह, समझ रहे हैं आप, पुराने एक Regiment के साथी के रूप में उसका स्वागत करना वो करेगा और उसको अपने घर ले जाएगा।
Yes. Yes, sir.
This however did not please the trump tramp. इससे उस खाना बदोश को, उस व्यक्ति को, उस घुमक्कड़ को ये बात उसको अच्छी नहीं लगी, उसको पसंद नहीं आई ये बात। उसने कहा नहीं, घर तो जाना ही नहीं है। No I couldn't think of it. और उसने बोल दिया कि नहीं नहीं, he said looking quite alarmed, एकदम चौकन्ना हो गया वो, क्योंकि वो चोर था ना, उसके मन में हमेशा डर रहता था पकड़े जाने का, कुछ गलत हो जाने का। तो एकदम उसको लगा कि नहीं यार गलत है, उसको पता था कि मैं वो व्यक्ति हूँ ही नहीं, वो इस बात को भी जानता था। तो उसने मना कर दिया, no I couldn't think of it, मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकता आपके घर जाने के बाद। He said looking quite alarmed, बहुत चौकन्ना होते हुए वो बोला। He thought of the thirty kroner, उसको किस किस क्या विचार आ रहा था मन में, वो जो तीस क्रोनर थे ना उसके पास में, उनके बारे में वो सोच रहा था। To go up to the manor house would be like throwing himself voluntarily into the lion's den. ये तो बिल्कुल उसी प्रकार से हो जाएगा जैसे खुद शेर की मांद में चले जाना। मतलब शायद उसके मन में ये डर भी होगा कि ये कहीं ऐसा नहीं हो कि मेरे पास जो ये पैसे हैं तीस क्रोनर, ये लूट ले मेरे। हाँ? He he only wanted a chance to sleep here in the forge and then sneak away as inconspicuously as possible.
Yes, sir.
वो तो भैया उसका तो केवल इतना सा इरादा था कि वो आ जाए आज की रात, वो इस फैक्ट्री के अंदर जहाँ पर गर्माहट है, यहाँ पर आकर के वो सो जाए और चुपचाप सुबह उठ करके यहाँ से चला जाए। वो तो इस इरादे के साथ आया था, किसी के घर वर जाने का उसका इरादा था ही नहीं। The iron master assumed that he felt embarrassed because of his miserable clothing. Iron master को लगा कि यार हो सकता है कि इसने अच्छे कपड़े नहीं पहन रखे हैं, दाढ़ी वाड़ी बड़ी हुई है, हाँ ऐसी वेशभूषा हो रही है, इसकी गंदा सा लग रहा है, तो हो सकता है कि इसको घर जाने में शर्म आ रही हो, है ना? समझ रहे हैं आप बात को?
Yes, sir. Yes, sir.
उसको ऐसा लगा, किसको? आयरन मास्टर को, कि शायद ये घर जाने में शर्मा रहा है क्योंकि इसके कपड़े वपड़े बिल्कुल बेकार हैं, खराब हैं, है ना?
Yes sir.
Please don't think that I have such a such such a fine home that you can not show yourself there, he said.
Yes.
तो उस आयरन मास्टर ने कहा अरे अरे ऐसा कुछ मत सोचो, मेरा घर कोई इतना बड़ा घर नहीं है, कोई ऐसा नहीं है जिसमें तुम ना जा सको, अपना ही घर समझो उसको, है, मन में कोई संकोच मत करो, है ना? <coughs> ये एक अच्छे लोगों की बातें होती हैं कि एक <coughs> कुछ रिश्ता जो होते हैं पुराने, अगर अच्छे हैं तो उनको निभाया जाना चाहिए इस तरीके से। <coughs> पर यहाँ पर अलग चीज़ है। यहाँ पर अलग चीज़ क्या हो रही है कि वो जो आयरन मास्टर है वो तो उसको समझ रहा है वो वाला व्यक्ति, ये वो है नहीं। और इसको अच्छे तरीके से मालूम है कि मैं वो हूँ नहीं। समझ रहे हैं आप बात को? देखिए जरा कहानी कहाँ लेके जाएगी, कहाँ जाएगी ये कहानी।
Yes sir.
तो उसने आयरन मास्टर ने कहा, Elizabeth is dead as you may already have heard और शायद तुमने सुन लिया होगा कि एलिजाबेथ तो मर चुकी है। एलिजाबेथ कौन है? ये आयरन मास्टर की वाइफ का नाम है।
आयरन मास्टर की वाइफ।
तो आयरन मास्टर ने कहा कि देखो एलिजाबेथ तो अब रही नहीं, तुमने भी सुन लिया होगा कहीं ना कहीं, है ना?
Yes.
और माई बॉयज़ आर अब्रोड और जो मेरे लड़के हैं वो बाहर हैं, अब्रोड देश से बाहर हैं। And there is no one at home except my old oldest daughter and myself और घर पर मेरी जो सबसे बड़ी बेटी है और मैं हूँ बस, इन हम दोनों के अलावा घर पर कोई भी नहीं है, तो ज़्यादा शर्माने सकुचाने की आवश्यकता नहीं है। We were just saying that it was too bad we didn't have any company for Christmas. और आयरन मास्टर ने कहा कि हम लोग बात कर ही रहे थे इस बारे में, यानी कि मैं और मेरी बेटी, कि इस बार बड़ा बुरा हुआ, हमारे पास में क्रिसमस का त्योहार मनाने के लिए कोई है नहीं, हमारे पास में कोई अपना साथी, कोई अपना व्यक्ति नहीं है, है ना? क्रिसमस त्योहार मनाने के पीछे का जो सबसे बड़ा, क्यों मनाया जाता है ये, क्यों मनाया जाता है, कोई बता सकता है आप में से? मैंने जहाँ तक सुना है कि क्रिसमस का त्योहार मनाने के पीछे उद्देश्य ये होता है कि इस एक दिन जो कुछ लोग जो वंचित है, जिनके पास में कोई इस प्रकार की खाने पीने की कोई प्रॉब्लम है, कुछ कमी है, कुछ ऐसी चीजें हैं, तो उनके लिए कुछ किया जाए, किसी को खुशी दी जाए। ऐसा सुनता हूँ मैं कि इस, इस तरह इसलिए इसको मनाया जाता है। और अपने लोगों साथ में तो क्रिसमस का त्योहार अपन इनके होता है थोड़ा सा कि भाई कोई गेस्ट हो उसके साथ हम अच्छे से सेलिब्रेट करें। तो हम हम ये सोच ही रहे थे कि भाई किसी को खाने पे बुला लेना या किसी को कुछ किसी तरीके से भी कर लेना कि भाई इस बार तो क्रिसमस के त्योहार पर हमारे साथ कोई भी नहीं है साथ देने के लिए। Now come along with me and help us make the Christmas food disappear a little faster. अब तुम आ गए हो, चलो मेरे साथ मेरे घर पर, और क्रिसमस के लिए हमने जो भी बनाया हुआ है खाना पीना, चलो हमारे साथ और चल करके एंजॉय करो उसको, उसको खत्म करते हैं चल करके मिल करके। ये एक अपनेपन का भाव यहाँ पर उस आयरन मास्टर की तरफ से मुझे दिखाई दे रहा है इसमें, शायद आप भी महसूस कर रहे हो।
Yes sir.
क्योंकि उसका पुराना परिचित है, उसको ऐसा लग रहा है। But the stranger said no and no and again no and the iron master saw that he must give in. लेकिन जो स्ट्रेंजर था, स्ट्रेंजर कौन?
Sir वो
Iron master.
अरे नहीं बाबा, Rat trap seller.
नहीं sir, rat trap seller.
Yes sir, yes sir.
उसने कहा नहीं नहीं नहीं, बार बार उसने कहा नहीं, और बिल्कुल भी वो टस से मस नहीं हुआ, जाने को तैयार नहीं हुआ। तो जो आयरन मास्टर था उसने भी फिर हिम्मत हार ली कि ठीक है भाई चलो मान ली मैंने हार। उसने देख लिया। होता है ना कई बार अपन जब किसी को बार बार कहते हैं तो फिर अपन नहीं मानेगा भैया छोड़ो अब। ऐसा हुआ। It looks as though Captain Von Stan Stanley prefer to stay with you tonight.
Yes.
Janstrom, ये अब जैनस्ट्रॉम कौन है? जैनस्ट्रॉम किसका नाम है? किसका नाम है पता है? जैनस्ट्रॉम किसका नाम है? उस लोहार का नाम है जो मेन जो लोहार था उस फैक्ट्री के अंदर, है ना, समझ लीजिए आप अच्छे से।
Yes sir.
और कैप्टन वॉन स्टैनले ये कौन है? ये वो व्यक्ति है जिसके रूप में इस चूहेदानी बेचने वाले को आयरन मास्टर देख रहा है। क्लियर हो गई बात आपको? यानी कि कैप्टन वॉन Stanley ने कभी आयरन मास्टर के साथ इस किसी रेजिमेंट में इसका साथी रहा था, इसके साथ काम किया था, और अब इस चूहेदानी को देख करके इस आयरन मास्टर के दिमाग में गलतफहमी हो रही है कि ये जो चूहेदानी बेचने वाला व्यक्ति है कैप्टन स्टैनले ही है।
Yes sir.
क्लियर हुआ? तो जब उसने मना कर दिया जाने से, तो आयरन मास्टर ने अपने लोहार से, यानी कि ये जो जैन स्टॉम जो है, इसको बोला कि भाई ऐसा लगता है कि आज ये जो है हमारे कैप्टन साहब तुम्हारे साथ ही रात को यहाँ पर रहना चाहते हैं। और he said to the master blacksmith and turned on his heel, और वो घूम गया, मुड़ गया जाने के लिए। But he laughed to himself as he went away, and the blacksmith who knew him understood very well that he did not said his last word. अब वो मुड़ गया, कौन? आयरन मास्टर। लेकिन वो अपने मनी मन में हंसा और वहाँ से चला गया। और जो ब्लैक स्मिथ था, जो अपने इस मालिक को जानता था, वो इस बात को अच्छे तरीके से समझ गया था कि हमारे मालिक ने अभी अपनी अंतिम बात नहीं कही है, यानी कि ये इतनी जल्दी हार मानने वाला नहीं है।
Yes.
समझ में आया आपको?
Yes sir.
Yes sir.
देखिए क्या हुआ, इसके कहने से तो नहीं गया है। इट वाज नॉट, अब वो चला गया वहाँ से। कौन चला गया? आयरन मास्टर वहाँ से चला गया। और अभी आधा घंटा भी नहीं हुआ होगा उसको गए हुए। It was not more than half an hour before they heard the sound of carriage wheels outside the forge and a new guest came in, but this time it was not the iron master. और अभी आधा घंटा भी नहीं बीता होगा आयरन मास्टर को वहाँ से गए हुए, तभी फैक्ट्री के बाहर आकर के एक गाड़ी रुकी और उस गाड़ी में से एक और मेहमान आए। समझ रहे हैं मेरी बात को आप?
Yes.
Yes, sir.
लेकिन इस बार जो ये मेहमान आया है ये, ये आयरन मास्टर नहीं है, ये कोई और है। आगे मेरी बात समझ में आपको?
Yes, sir.
आयरन मास्टर तो आधा घंटे पहले चला गया था, फिर आधा घंटे के बाद कोई और आया है।
Yes, sir.
आया, he had sent his daughter, apparently hoping that she would have better power of persuasion than he himself. अब हुआ क्या था, आयरन मास्टर जो यहाँ से चला गया था, जाने के बाद उसने अपनी बेटी को भेजा। समझ रहे हैं आप बात को? क्योंकि वो इस बात को जानता था कि किसी को मनाने की जो ताकत है वो उस आयरन मास्टर से ज्यादा उसकी बेटी के अंदर है।
Yes, sir.
और थोड़ा फर्क भी होता है, स्वभाव तो एक फर्क होता है, नेचर बाय नेचर होता है ये डिफरेंस। समझ रहे हैं आप बात को? तो एक महिला किसी को जल्दी से आसानी से मना लेती है, पुरुष की अपेक्षा, ये तो आप भी मानते होंगे।
Yes, sir.
Yes sir.
हाँ, तो जब आयरन मास्टर के कहने से वो नहीं माना तो आयरन मास्टर घर चला गया और फिर उसके बाद उसने अपनी बेटी को भेजा। शी एंटर्ड, वो अंदर आई। इमेजिन करते रहिए आप। फॉलोड बाय अ वैलेट, एक नौकर उसके साथ उसके पीछे पीछे। Carrying on his arm a big fur coat, और उसके हाथ में एक बड़ा सा फर कोट था। She was not at all pretty, बहुत ज्यादा सुंदर तो नहीं थी वो लड़की, आयरन मास्टर की जो बेटी है। But seemed modest and quite shy, लेकिन उसके वो काफी विनम्र स्वभाव की दिख रही थी। हैं, समझ रहे हो आप?
Yes sir.
और काफ़ी शर्मीली दिखाई दे रही थी वो मतलब एक तो सुंदरता शरीर की भी होती है, शकल सूरत की भी होती है।
Yes sir.
और इसके बाद जो एक बात है कि भाई व्यक्ति अपने अंदर से भी एक होता है कि उसका स्वभाव क्या है तो काफ़ी ऐसी अच्छी सी शिष्टाचारी, शालीन ऐसी वो दिखाई दे रही है और शर्मीली भी है वो, लड़कियों का स्वभाव भी होता है खैर थोड़ा सा सभी नहीं होती है, कुछ तो बड़ी ऐसी होती है, पर वो नेचर है एक महिला का स्वभाव कोमल होता है। In the forge everything was just as it had been earlier in the evening. Forge में क्या था, जो ढलाई घर था फैक्ट्री के पास वाला, वहाँ फैक्ट्री में जो था वो, वहाँ पे सब कुछ वैसा ही, कुछ चेंज तो हुआ नहीं है। वो जो चूहेदानी बेचने वाला था वो अभी भी सो रहा है। समझ गया मेरी बात को?
Yes.
जैसा बताया गया था पहले वैसा ही है सब कुछ वहाँ पर, है ना?
Sir.
और the master blacksmith and his apprentice still sat on their bench. मुख्य लोहार और उसका जो चेला मान लीजिए, प्रशिक्षु मान लीजिए, वो वहाँ पर बेंच के ऊपर बैठे हुए थे। And iron and charcoal still glowed in the furnace, और लोहा और कोयला, है ना, वो अभी भी चमक रहे थे भट्टी के अंदर। The stranger had stretched himself out on the floor and lay with a piece of pig iron under his head and his hat pulled down over his eyes. क्या कह रहा है यहाँ पर? वो जो चूहेदानी बेचने वाला था ना स्ट्रेंजर, उसी के लिए आ रहा है ये। वो अपने हाथ पैर फैला करके आराम से भट्टी के आगे लेटा हुआ है और अपने सिर के नीचे उसने क्या लगा रखा है, कच्चा जो लोहा होता है पिग आयरन, उसका एक ढेला, एक पत, एक टुकड़ा कहीं पड़ा हुआ है। तो लोहे की फैक्ट्री है तो खूब होंगे वहाँ तो। वो उठा के उसने अपने सिर के नीचे लगा रखा है तकिए की तरह सिराने के रूप में, और उसका जो हैट है ना, हैट, उसको उसने अपने मुँह के ऊपर ऐसे रख लिया जैसे कि उसका चेहरा ढक गया। पोजीशन समझ में आ गई आपको?
Yes sir.
Yes sir.
As soon as the young girl caught sight of him, और जैसे ही उस नवयुवती ने जो आई थी वहाँ पर वो लड़की, उसको देखा, she went up and lifted his hat. वो सीधी उसके पास गई और उसका हैट उठा लिया उसने। अब मुझे तो इस बात से ऐसा लग रहा है कि जिस कैप्टन की बात की जा रही है उस कैप्टन को ये लड़की भी जानती थी।
Yes sir.
मुझे तो ऐसा ही लग रहा है जिस तरीके से वो आई और फिर उसके बाद आयरन मास्टर आया, उसके कहने से वो नहीं गया, तो वो एक्चुअली वो तो वो कैप्टन तो था ही नहीं वो, लेकिन उसको तो लग रहा था।
Sir.
फिर उसने अपनी बेटी को घर जाके बताया होगा कि भाई वो कैप्टन ऐसे ऐसे है, मुझे मिला था, हमारी फैक्ट्री में सो रहा है। मतलब मैं एक इमेजिन कर रहा हूँ शायद ऐसा रहा हो, और मेरे कहने से तो आया नहीं वो, तो तू देख ले।
Yes sir.
तो हो सकता है कि वो उसको जानते हो, हो सकता है कि कोई उनकी सगाई शादी का कुछ ऐसा रहा हो कभी, जो भी है।
कुछ ना कुछ कनेक्शन तो रहा ही होगा और उसी हिसाब से उसने आकर के एकदम से उसके सिर के ऊपर से हैट उठा लिया। तो इससे क्या साबित हो रहा है? क्या दिखाई दे रहा है? ऐसे कोई अजनबी व्यक्ति का तो हैट उठाएगा नहीं।
सर जानती हैं
Yes sir.
Clear हो गई मेरी बात आपको?
Yes sir.
Yes sir.
The man was evidently used to sleeping with one eye open.
Yes sir.
और ये जो चूहेदानी बेचने वाला था, एक आँख खुली हुई थी और एक आँख बंद थी और सो रहा था भाई आराम से। होते हैं ऐसे लोग भी।
ऐसे कौन सा होता है?
अरे साहब सोते हैं, आँख खोल के सो जाते हैं लोग, क्या बात कर रहे हो आप?
सर कई आधी आधी आँखें खुली रहती
हाँ सर।
आधी आधी आँखें खुली रहती हैं, आपको लगेगा कि जग रहा है ये।
है।
हाँ सर।
ये दुनिया है, हर तरह की चीजें मिलेंगी यहाँ पर। दुनिया है, विचित्रताओं का संसार है, विचित्रता से विचित्रता भरी हुई पड़ी है यहाँ पर। He jumped up abruptly and seemed to be quite frightened. एकदम से खड़ा हो गया वो तो, डर था ना उसके मन में, तो चोर था वो तो। जैसे ही उसके हैट उठाया उस लड़की ने, तो चूहेदानी बेचने वाले ने क्या कि एकदम से क्या हुआ, जम्प्ड अप एब्रप्टली, अचानक से खड़ा हो गया वो उछल के, and seemed to be quite frightened, और बिल्कुल भयभीत सा नजर आने लगा वो। समझ रहे हैं आप? उस वो फीलिंग आपको महसूस हो रही है?
Yes sir.
उसने देखा कि आज तो मर गए, पकड़े गए आज तो भाई। हाँ? उसको हमेशा इस बात का डर रहता था कि मैं कहीं पकड़ा ना जाऊँ। उसने कहा आज तो मर गए भाई। My name is Adela Wilmsen, said the young girl. और उस नवयुवती ने बोला मेरा नाम एडला विलमेंसन है। My father came home, वो लड़की बोल रही है अब, my father came home and said that you wanted to sleep here in the forge tonight. अभी पिताजी घर पर आए थे और उन्होंने बताया कि तुम यहाँ सोना चाहते हो आज की रात। And then I asked permission to come and bring you home to us. फिर मैंने पिताजी से परमिशन ली यहाँ आने की और तुमको घर ले जाने की। तो मैं तुमको लेने के लिए आई हूँ, तो मेरे साथ घर चलो अब। समझ में आ रही है कहानी, नहीं आ रही?
आ रही है सर।
सीक्वेंस
आ रही है सर।
अरे
सीक्वेंस बन रही है माइंड में, नहीं बन रही है? पूरी फिल्म बन जानी चाहिए आपके माइंड के अंदर, पूरी फिल्म बन जानी चाहिए।
यस सर, बन रही है।
I am so sorry captain that you are having such a hard time. ओहो कैप्टन, मुझे बड़ा दुख है कि कितना बुरा समय तुम्हारा चल रहा है, तुम्हारी क्या हालत हो रही है। समय है तो, हालाँकि उसका ऐसा कुछ समय नहीं है, वो तो भिखारी है और चोर है, पर मैंने आपको, आपको पता ही है पूरी कहानी, किसी को क्या समझा जा रहा है, कितनी बड़ी गलतफहमी हो रही है यहाँ पर। पर ये बंदा ऐसा है जो मान नहीं रहा, बता नहीं रहा अभी, है उसके मन में भी लालच है।
Yes sir.
She looked at him compassionately और बड़े करुणा के भाव से, बड़ी उस भाव से उसने उसको देखा। होता है ना कई बार, कोई आदमी आज आपसे मिले, बहुत अच्छी खासी स्थिति में मिल रहा है और फिर कभी किसी दिन वो ऐसी पोजीशन में आपको मिले तो आपके मन में भी उसके प्रति एक करुणा का भाव पैदा होगा यार क्या थे ये और देखो अब क्या हो गया आज। विद हर हैवी आईज अपनी भारी भारी आँखों से देखा and then she noticed that the man was afraid और फिर उस लड़की का ध्यान गया, उसने जब उसको ध्यान से देखा, उस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति को तो उसको लगा कि अरे, ये आदमी तो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है। Either he has stolen something or else he has escaped from jail. She thought, उसने सोचा कि इसके डर को देख करके उस लड़की को ऐसा लगा कि इसके, इसका डर इस बात को बता रहा है, किस बात को बता रहा है? सुनिए, either he has stolen something, compound sentence है यहाँ पर ये, ध्यान दीजिए आप, आइदर और को यूज़ किया गया है यहाँ पर, कंपाउंड सेंटेंस है, दो क्लॉज आ रहे हैं ना, आइदर और से कनेक्ट किया गया है।
Yes, sir.
लिटरेचर वाले भी ध्यान से सुने, बस साथ ध्यान से तो सभी सुनो, कि उस लड़की को लगा कि ये इस तरीके से डरा हुआ है कि ऐसा लग रहा है कि या तो इसने कोई चीज़ चुराई हुई है या ये जेल से भाग के आया है। समझ में आ गई बात आपको? और ये बात तो मैंने आपको पहले कही थी, डर तो उसके मन में हमेशा रहता था, और डर किस बात का रहता था कि मेरे पकड़ा नहीं जाऊँ कहीं, क्योंकि उसने
Yes sir.
पकड़े ना जाने की।
इतनी चोरियाँ की थी, इतना वो था, अभी भी चोरी करके तो भागा है वो, है ना।
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
She thought, उसने सोचा, एंड एडेड क्विकली, और तुरंत उस लड़की ने कहा, you may be sure captain that you will be allowed to leave us just as freely as you came. तो उस लड़की ने उसको आश्वस्त किया कि देखो कैप्टन, डरने की ज़रूरत नहीं है, तुम हमारे साथ चलो और तुम हमारे यहाँ से जब भी जाना चाहोगे ना, हम तुमको रोकेंगे नहीं, तुम जैसे अभी आए हो वैसे ही तुम चले जाना जब भी तुम्हारी मर्ज़ी हो, कोई नहीं रोकेगा तुम्हारे को। Only please stay with us over Christmas Eve, बस तुम एक काम करो, हम तो तुमसे केवल ये चाह रहे हैं कि केवल इस क्रिसमस की पूर्व संध्या पर तुम हमारे साथ रहो बस। She said this in such a friendly manner that the rat trap peddler must have felt confidence in her. और ये बात उसने इस तरीके से कही, इस मित्रता के भाव से कही उसने ये बात। होता है ना कभी कभी किसी की बात को टाल नहीं पाते अपन, है ना? एक भाव होता है,
Yes sir.
एक भाव होता है अपने यहाँ भी, एक अभी होता है कई बार ऐसा, टाल एक बार भी नहीं हम मना कर पाते कि हाँ ओके, उसके बात में कुछ ऐसा अधिकार, कुछ ऐसा भाव दिखाई देता है कि मना नहीं कर पाते। अक्षित ने कहा सर आ जाओ, चले गए। निकिता ने कहा आ जाओ, अच्छा आएँगे जरूर। फिर इसका फोन, खाना आपको यहीं खाना है, खाना मम्मी ने बना लिया है, खाना आपको यहीं खाना है। ये शब्द थे इसके इस प्रकार से। ये मेरे से बोले कि सर खाना आपको यहीं खाना, पहली बार गया था मैं ऐसे घर पे, मैंने उसको कभी देखा भी नहीं है। तो बोलती है कि खाना, मैंने उसको कहा था किताब भिजवा दूँगा मैं तेरी किसी के हाथ, कहती है कि नहीं, जब भी आपके पास टाइम हो आप ही आना। मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैंने मना ही नहीं कर पाया, मैं ओके मैं ही आऊँगा। और जब मैं बात हुई, हमारा जाना था मेरे को जिस दिन, तो इनका फोन आता है कि आपको खाना यहीं खाना है। मैंने कहा नहीं खाना वाना तो रहने दे, नहीं मम्मी ने खाना बना लिया है आपके लिए। अब एक भाव होता है कहने का, मतलब तो वो चले गए। तो लाइक that कुछ एक इस प्रकार से कोई चीज कही जाती है। तो इसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। In such a friendly manner that the rat trap peddler must have felt confidence in her, कि उस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति को उसकी बात के ऊपर विश्वास हो गया कि यार ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। It would never have occurred to me that you would bother with me yourself miss, he said. और उस चूहेदानी बेचने वाले ने क्या कहा, सुनिए जरा सेंटेंस इसका। चूहेदानी बेचने वाली ने क्या कहा, it would never have occurred to me that you would bother with me yourself miss, कि मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था, मैंने तो मेरे दिमाग में तो कभी ये बात आई भी नहीं, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि आप मेरे लिए इतनी तकलीफ उठा, उठाओगी। समझ में बात आ रही है आपको? आप मेरे लिए, मेरे लिए इतनी तकलीफ उठाओगी, यहाँ आओगी, मैंने तो सोचा भी नहीं था।
Yes.
I will, देखो, that you would bother with me yourself. अब योरसेल्फ क्या है यहाँ पर? आज के लेसन में बताया था मैंने, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, किसी को ध्यान आ रहा हो तो।
Yes.
He said, उसने कहा, ऐसी, उसने कहा I will come at once, और उसने कहा कि बिल्कुल मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हूँ।
Yes.
समझ में आ गई बात? He accepted the fur coat Which the valet handed him with a deep bow. और जो नौकर था साथ में उसके पास एक फर का कोट था, उस नौकर ने उसको प्रस्तुत किया और उसने बड़े झुक करके उसके सामने प्रस्तुत किया और उस चूहेदानी बेचने वाले ने वो कोट ले लिया। सर्दी तो लगी रही थी उसको। Threw it over his rags, over his rags का मतलब उसका जो फटा हुआ चिथड़े हुआ जो कोट था उसी कोट के ऊपर उसने उसको पहन लिया। समझ में आ रही है बात आपको? थ्रू जो आ रहा है ना यहाँ पर, वो पहनने के लिए आ रहा है यहाँ पर, वो लिखने का स्टाइल होता है ऐसा। And threw it over his wraps rags, और अपने उस फटे हुए जो कपड़े थे उसके, जो कोट था उसके ऊपर ही उसको पहन लिया। And followed the young lady out to the carriage, और उस नवयुवती के पीछे पीछे उसकी गाड़ी तक गया। Without granting the astonished blacksmiths so much as a glance. और पता है, और जाते जाते उसने, अब वो जो लोहार है उसको बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि यार ये क्या है, ये भिखारी जैसा दिखने वाला आदमी, पहले वो मालिक आया है उसको इसके साथ ये नहीं गया, फिर उसकी बेटी आई लेने के लिए, मतलब यार कोई बड़ा एक विशेष व्यक्ति होगा। समझ में आ रही बात आपको?
Yes.
हाँ, और जाते जाते भी वो जो चूहेदानी बेचने वाला व्यक्ति था उसने भी उसकी तरफ मुड़ के भी नहीं देखा, उसने भी उसकी तरफ मुड़ के भी नहीं देखा।
नहीं देखा।
हाँ जी, समझ में आ रही है बात आपको? अब वो जो लोहार है बड़ा आश्चर्यचकित हो रहा, लेकिन इसने उसकी तरफ देखा भी नहीं।
Yes, sir.
But while he was riding up to the manor house he had evil forebodings. अब लेकिन जब वो गाड़ी में बैठ करके, मैनर हाउस का मतलब उसका जो मकान था, किसका, आयरन मास्टर का, जब उसके मकान की तरफ जा रहा था तो पता है उसके मन में बुरे बुरे विचार आ रहे थे कि यार कहीं फंस नहीं जाऊँ और मेरे पास ये पैसे और पड़े हैं, कहीं मेरे को कोई लूट नहीं ले।
आ रहे थे।
तरह तरह की मन में उसकी आशंकाएँ आ रही हैं। Why the devil did I take the fellow's money? उसके अलावा हो ये मैंने क्या कर दिया, मैंने उसके पैसे क्यों लिए, क्यों चुराए मैंने उसके पैसे। ही थॉट, उसने सोचा, now I am sitting in the trap and will never get out of it. और उसको समझ में आ रहा था कि अब मैं इस जाल में फंस गया हूँ और अब मैं इस जाल से कभी बाहर नहीं आ पाऊँगा। The next day was Christmas Eve, और अगले दिन क्या था? Christmas.
Yes, sir.
And when their own master came into the dining room, चलिए अगला दिन आ गया। आप सुनिए मेरी बात को, मैं यहाँ पर आपको अच्छे से नहीं एक्सप्लेन कर पाया। गाड़ी में बैठ के वो चला गया। ठीक है साहब, घर पहुँच गया। ऐसा लिखा हुआ नहीं, मैं बता रहा हूँ आपको, बीच का लिंक मैं जोड़ रहा हूँ आपका। और रात को सो गया वो। ठीक है, क्लियर हो गया?
Yes sir.
The next day was Christmas Eve. अगले दिन को क्रिसमस का त्योहार था इनका, है ना? ठीक है ना?
Yes sir.
अब अगले दिन क्या हुआ? When their own master came into the dining room for breakfast, he probably thought with satisfaction of his old regimental comrade whom he had run across so unexpectedly. अब अगले दिन सुबह जो आयरन मास्टर था वो डाइनिंग टेबल पर आया अपना नाश्ता वास्ता करने के लिए। तब उसने सोचा होगा, बड़े संतुष्टि का भाव था उसके मन के अंदर कि आज मेरा एक पुराना मेरी रेजिमेंट का साथी आज मुझे मिल गया, एक बाई चांस अनएक्सपेक्टेडली अप्रत्याशित रूप से उसको मिल गया। तो सोच रहा था उसी के बारे में। अब बहुत अच्छी दोस्ती रही होगी यार, कुछ बहुत अच्छा संबंध रहा होगा निश्चित रूप से, है? समझ में आ रही है ना बात आपको?
Yes sir.
तो
Yes sir.
Yes sir.
उसने सोचा यार बड़ा अच्छा किया मुझे मिल गया।
Yes sir.
First of all we must see to it that he gets a little fresh flesh on his bones, he said to his daughter. और उसके बाद उसने अपनी बेटी से कहा, बेटी ये मुझे हमें मिल तो गया है, लेकिन अब ये कितना पतला दुबला हो रहा है। सबसे पहले तो ये है कि इसको खिला पिला के थोड़ा सा इसकी हड्डियों पर मांस चढ़े। समझ में बात आ गई होगी अब आपको ये?
Yes sir.
First of all
Yes.
Yes sir.
we must see to it, सबसे पहले हमें ये देखना होगा that he gets a little flesh on his bones. Flesh का मतलब मांस, बोन्स का मतलब हड्डियाँ। इसका मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि इसकी हड्डियों पर थोड़ा सा अच्छा खासा मांस चढ़े। इसका मतलब क्या हो रहा है कि बहुत पतला दुबला है ना वो,
Yes sir.
तो उसको खिलाओ पिलाओ और इसकी सेहत बनाओ सबसे पहले तो। उसने अपनी बेटी से कहा, who was busy at the table, और उसकी जो बेटी थी वो टेबल पर बिजी थी। टेबल पर बिजी का मतलब नाश्ता वास्ता लगाने में करने में वो बिजी होगी। And then we must see that he get something else to do than to run around the country selling rat traps. और उसके बाद उसने अपनी बेटी से कहा कि पहले तो इसको कुछ खिलाओ पिलाओ, इसको थोड़ा सा इसकी सेहत अच्छी करो, और उसके बाद हम ये देखेंगे कि ये अब चूहेदानी बेच बेच करके अपना गुजारा चलाता है, तो फिर ये देखेंगे कि इसकी चूहेदानी का काम छुड़वा करके कोई अच्छा सा काम इसके लिए सेटल किया जाए। समझ में आ रहा है आपको? यार इतनी बात सोचने वाला किसी व्यक्ति के बारे में तो यार कोई खास व्यक्ति होगा तभी तो सोचेगा ना कोई।
Yes sir. Yes sir.
इसका मतलब आयरन मास्टर के और उसकी बेटी के और उसके कैप्टन के कोई ना कोई रिलेशन तो ऐसे होंगे।
It is quite it is queer that things have gone downhill with him as badly as that, said the daughter. लड़की ने कहा कि पिताजी बड़ी अजीब सी बात लग रही है, उसके साथ सब कुछ इतना उल्टा पुल्टा हो गया कि वो आदमी ऐसी स्थिति में पहुँच जाए। समझ में आता है ना आपको मैं क्या कह रहा हूँ आपसे?
Yes. Yes, sir.
यार एक बात बताओ मेरे को, आप भी सोचोगे कि कोई भी व्यक्ति आज बहुत अच्छी पोजीशन में है, आप उसको जानते हो, सपोज कीजिए मैं ही हूँ, आज मेरे को आप लोग जानते हो, कभी पाँच साल के बाद, सात साल के बाद, दस साल के बाद, सपोज कीजिए मैं आपको इस कंडीशन में मिलूं कभी, तो आपके मन में तो आएगा ना यार इतना सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया इनके साथ में, है?
Yes sir.
आएगा ना मन में विचार। यही विचार उस लड़की के मन में आया।
आएगा sir.
Last night I did not think there was anything about him to show that he had once been an educated man. और उसने अपने पिताजी से कहा, पिताजी पिछली रात को मैं जब उसे लेकर के आई थी, last night I did not think there was anything about him, कि मैंने उसके अंदर ऐसी कोई चीज नहीं देखी जिसे कि पता चले कि वो कोई एक कभी एक पढ़ा लिखा व्यक्ति भी रहा होगा, एक शिक्षित व्यक्ति भी रहा होगा। समझ में आ रही बात आपको?
Yes, sir.
भाई आदमी की चाहे कैसी भी पोजीशन हो जाए, मैंने आपको जैसे भी एग्जाम्पल दिया है, हैं? आज आप मेरे को जानते हो कैसा हूँ क्या हूँ जो भी है, और पाँच साल के बाद या दस साल के बाद अगर मैं आपको ऐसी पोजीशन में मिलूं तो आप मेरे को देख करके इतना तो समझ जाओगे कि यार हो सकता है कि व्यक्ति का समय इधर उधर हो जाए कभी, लेकिन फिर भी मेरे व्यवहार से, मेरे बात करने के तरीके से आपको कुछ तो अंदाजा लगेगा कि नहीं लगेगा।
Yes sir.
वो कैप्टन
Yes, sir.
लगेगा गुरुजी।
जैसा व्यक्ति कितना एजुकेटेड व्यक्ति रहा होगा, लेकिन ये लड़की कह रही है कि मेरे को पिछली रात को मुझे लगा ही नहीं कि ये व्यक्ति कभी कोई शिक्षित व्यक्ति भी रहा होगा।
Yes sir.
You must have patience my little girl, said her, said the father. पिताजी ने कहा बेटा कोई बात नहीं, थोड़ा धैर्य रखो, होता है। कहता है, उसका कहने का मतलब है कि जब आदमी का बुरा समय आता है तो आदमी कुछ का कुछ हो जाता है। As soon as he gets clean and dressed up, अभी देखना उसकी दाढ़ी वाड़ी बन जाएगी, नहलाया धुलाया जा रहा होगा उसको, कपड़े वपड़े पहन के जब वो आएगा, you will see something different, तब तुमको कुछ अलग चीज उसके अंदर दिखाई देगी। फिजिकल जो लुक होता है वो भी अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है, होता है, मायने रखता है।
तो ठीक है, एक दिल की बात तो है ही है, अंदर की बात तो होती है, लेकिन बाहर से भी व्यक्ति को थोड़ा सा लगना चाहिए। So last night he was naturally embarrassed और पिछली रात को तो वैसे भी वो बड़ा शर्मिंदगी से भरा हुआ होगा, उसको शर्म आ रही होगी। The tramp manner will fall away from him with the tramp clothes और जैसे ही उसके कपड़े उतरेंगे ना, ट्रैम्प वाले कपड़े, ट्रैम्प का मतलब घुमक्कड़ वाले, आवारा वाले, खाना बदोश वाले, जिस प्रकार की इसने कपड़े पहन रखे हैं अभी, जैसे ही इसके कपड़े उतरेंगे वैसे ही इसके जो तौर तरीके हैं ना, एक घुमक्कड़ व्यक्ति के, एक आवारा व्यक्ति के, वो भी खत्म हो जाएँगे, वो भी चले जाएँगे। Just as he said this the door opened and the stranger entered. और उसने जब ये बात अभी कही थी ना, तभी दरवाजा खुला और वो स्ट्रेंजर, स्ट्रेंजर किसके लिए आ रहा है? चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति के लिए, वो अंदर
Rat trap seller.
Yes
आ गया। समझ में आ रही बात आपको?
Yes sir.
Yes sir.
Yes. Now he was truly clean and well dressed. अब वो जब वो अंदर आया तो बिल्कुल <coughs> दाढ़ी वाड़ी बनी हुई, नहा धो के फर्स्ट क्लास बढ़िया से कपड़े पहन के आया वो अंदर। कहाँ से आए होंगे कपड़े, क्या हुआ होगा, समझ ही रहे होंगे आप लोग, क्या बताऊँ मैं अब आपको।
Yes sir.
Yes sir.
The valet had bathed him, valet का मतलब नौकर, नौकर ने उसको नहलाया था। कट हिज हेयर, उसके बाल काटे थे, एंड शेव्ड हिम, उसकी दाढ़ी वाड़ी बनाई थी। Moreover he was dressed in a good looking suit of clothes which belong to the iron master. और आयरन मास्टर का एक बहुत बढ़िया सूट था। भैया फैक्ट्री का मालिक है, आयरन फैक्ट्री का मालिक है, तो उसके पास तो पैसे कोई कमी तो होगी नहीं। तो उसका बहुत बढ़िया जो सूट था खुद आयरन मास्टर का, वो सूट उसको पहनाया गया। अच्छा सा दिख रहा था वो। मैंने कहा ना फर्क होता है चीजों का, शायद फिजिकल लुक भी कहीं इंपॉर्टेंट होती होगी। और he wore a white shirt and a starched collar and whole shoes. अब उसने बढ़िया व्हाइट कलर की शर्ट पहनी हुई थी, मतलब एक बढ़िया एक जेंटलमैन जैसे कपड़े है ना, एक टाई लगा रखी थी उसने, वो व्हाइट कॉलर बोलते हैं उसको, देखा होगा आपने कई बार यहाँ लगे रहते हैं वो, बड़े जो लोग होते हैं वो लगाते हैं कॉलर टाइप।
Yes sir.
पूरे जूते जूते पहने हुए थे बढ़िया वाले, अभी तक तो उसके जूते टूटे हुए थे, फटे हुए, अब पूरे जूते हैं उसके पास।
Yes sir.
वो पहन करके एक जेंटलमैन की तरह वो दिखाई दे रहा है, अंदर आया।
Yes sir.
But although his guest was now so well groomed, their own master did not seem pleased. अब क्या हुआ, अब ये जो चूहेदानी बेचने वाला व्यक्ति है ना, ये तो अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन जो आयरन मास्टर है ना, वो खुश नहीं दिखाई दे रहा। यानी कि आयरन मास्टर ने जब उसको देखा, किसको, चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति को,
चूदानी बेचने वाली है।
Sir.
तो बिल्कुल साफ हो गया ना, दाढ़ी वाड़ी कट गई, बाल वाल कट गए, नहा धो के बढ़िया कपड़े पहन के आ गया। अब तो पहचान लेगा ना, रात को तो अंधेरा था।
दाढ़ी वाड़ी बड़ी हुई थी, ढंग से पहचान नहीं पाया होगा, भूल हो गई होगी उससे पहचानने में। He looked at him with puckered brow. Puckered brow का मतलब ऐसे बोहे तान के, तिरछी ऐसे यूँ देखते हैं ना कई बार अपन, इस तरीके से उस आयरन
Yes sir.
Yes sir.
मास्टर ने उसको देखा। And it was easy to understand that when he had seen the strange fellow in the uncertain reflection from the furnace, he might have made a mistake. तो ये बात तो क्लियर हो गई कि रात को जब उस आयरन मास्टर ने, रात को जब उस आयरन मास्टर ने उस चूहेदानी बेचने वाले व्यक्ति को देखा होगा, डिम लाइट में, मध्यम प्रकाश था, कहाँ देखा उसमें फैक्ट्री की जो लाइट उसी में देखा होगा, उस समय तो हो सकता है कि उसने उसको निश्चित रूप से पहचानने में भूल कर दी होगी, बट दैट नाउ, लेकिन अब when he stood there in broad daylight, अब तो बिल्कुल दिन के प्रकाश में, उजाले में वो खड़ा हुआ है, it was impossible to mistake him for an old acquaintance. अब वो उसको एक पुराने परिचित के रूप में पहचानने की भूल नहीं कर सकता था। यानी कि आयरन मास्टर ने उसको देखते क्लियर हो गया, वो हो गलती हो गई, ये कोई और व्यक्ति है, ये वो व्यक्ति नहीं है जिसको समझ करके मैं यहाँ पर लाया हूँ। समझ में आ गई बात आपको?
Yes sir. Yes sir.
Thank you very much. बस इतना ही रखेंगे आज।